हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं इंडियन एयरफोर्स के बारे में। भारतीय वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर 2022 को इस बार मनाया गया और भारतीय वायुसेना का आज यानी 8 अक्टूबर 2022 को नब्बेवां स्थापना दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। भारतीय वायुसेना के इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है कि एयरफोर्स डे की परेड का आयोजन चंडीगढ़ में हो रहा है। इससे पहले वायुसेना के एयरफोर्स डे का जो परेड था उसका आयोजन गाजियाबाद का हिंडन एयरफोर्स स्टेशन पर होता रहा है। भारतीय वायुसेना की स्थापना 1932 में हुई थी। उस वक्त देश में चूंकि अंग्रेजों की हुकूमत थी तो उसी दौरान भारतीय वायुसेना को रॉयल इंडियन एयरफोर्स के नाम से जाना जाता है। हालांकि जब देश आज़ाद हुआ था तो उसके बाद से इस रॉयल शब्द को हटा दिया गया है, जिसके बाद इसे भारतीय एयरफोर्स के नाम से जाना जाता है और इसलिए इसको 8 अक्टूबर को ही वायुसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन इसको रॉयल शब्द को हटा दिया गया था और भारतीय एयरफोर्स के नाम से इसको जाना जाना गया। हम लोग अब इसके बारे में एक परिचय जानते हैं। तो भारत का जो राष्ट्रपति होता है वो सशस्त्र बलों का, सभी सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर होता है। भारतीय वायुसेना विश्व की चौथी सबसे बड़ी वायुसेना है और भारतीय वायुसेना का मुख्यालय है वो है नई दिल्ली में। भारतीय वायुसेना का आदर्श वाक्य है महिमा के साथ आकाश का स्पर्श करना, और ये जो कोटेशन है महिमा के साथ आकाश को स्पर्श करना, यह भगवत गीता के ग्यारहवें अध्याय से इसको लिया गया था। वायुसेना के प्रमुख एयर चीफ मार्शल वायुसेना के परिचालन कमान के लिए मुख्य रूप से जिम्मेदार होते हैं। हम लोग इसमें देख लेते हैं भारतीय वायुसेना के जो महत्वपूर्ण ऑपरेशंस हैं, जो देश आज़ाद होने के बाद में कौन-कौन से ऐसे ऑपरेशन चलाया गया है। तो आज़ादी के बाद भारतीय वायुसेना पाकिस्तान और पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, ये दोनों के खिलाफ जब युद्ध हो रहा था उस दौरान ये काफ़ी अच्छा से हिस्सा लिया था। इसका ऑपरेशन मेघदूत, ऑपरेशन मेघदूत में भी इसका इस्तेमाल किया गया था। और ऑपरेशन मेघदूत क्या था? सियाचिन ग्लेशियर को नियंत्रित करने वाला, सियाचिन ग्लेशियर को नियंत्रित करने वाला और उसके ऊंचाई पर नियंत्रण पाने के लिए भारतीय वायुसेना और भारतीय सेना और अर्धसैनिक बल, ये सब मिलके तेरह अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को ऑपरेशन मेघदूत शुरू किया था। भारतीय वायुसेना ने प्राकृतिक आपदा में भी बहुत सारा काम किया, जैसे उन्नीस सौ अंठानवे में गुजरात में चक्रवात हुआ था, 2004 में सुनामी, ये सब के दौरान भी काफ़ी राहत कार्यों में इसका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। इंडियन एयरफोर्स के अन्य महत्वपूर्ण अगर ऑपरेशन की बात करें तो ऑपरेशन विजय जो उन्नीस सौ इकसठ में चला था, और दूसरा अगर देखें तो उन्नीस सौ पैंसठ में दूसरा कश्मीर युद्ध हुआ था उस समय। बांग्लादेश मुक्ति संग्राम उन्नीस सौ इकहत्तर, उसमें भी इसका काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका थी। ऑपरेशन पुमलाई उन्नीस सौ सत्तासी में लाया गया था, उसके दौरान भी काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका थी। ऑपरेशन कैक्टस उन्नीस सौ अट्ठासी में, कारगिल युद्ध उन्नीस सौ निन्यानवे में और बालाकोट एयर स्ट्राइक, ये सब में इसका इस्तेमाल हुआ था। और 2019 का भारत पाक जो गतिरोध हुआ था, जो डिस्टर्बेंस हुआ था, उस दौरान भी इंडियन एयरफोर्स का काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका था और काफ़ी अच्छा ढंग से इसको इस्तेमाल किया गया था।